हेलो स्टूडेंट्स, पिछले लेक्चर में हम कुछ इम्पोर्टेंट वर्ड्स के बारे में पढ़ चुके थे जो इस चैप्टर में हमारे काम आएँगे। आज के लेक्चर में हम कुछ और इम्पोर्टेंट वर्ड्स पढ़ेंगे जिनका मीनिंग समझना बहुत ज़रूरी है अगर चैप्टर को अच्छे से समझना है तो। तो 21 से स्टार्ट करता हूँ मैं, 20 तक हो चुके थे कल। 21 पॉइंट है एलिमिनेटेड। एलिमिनेटेड का मतलब होता है ख़त्म करना। यहाँ पर इसका मीनिंग ऑक्सीजन की सप्लाई से है। जब हम ऑक्सीजन की सप्लाई कट कर देते हैं तो जो मटेरियल है उसे ऑक्सीजन नहीं मिल पाती और वो जलना बंद कर देता है। यानी फायर एक्सटिंग्विशर में हम ये प्रोसेस यूज करते हैं। एक्सटिंग्विशर का मतलब होता है अग्निशमन। अग्निशामक जो होते हैं यानी आग बुझाने वाले, उनको एक्सटिंग्विशर कहा जाता है। वो केमिकल भी हो सकते हैं या कोई भी ऐसी प्रोसेस जिसकी हेल्प से हम आग को जलना बंद करवा सकते हैं। रैपिड Combustion का मतलब होता है तीव्र दहन, यानी तेजी से जलना किसी चीज़ का। एंड स्पॉन्टेनियस Combustion स्वतः दहन, यानी अपने आप अगर कोई चीज़ जलना शुरू कर देती है विदाउट एनी मोर एफर्ट, तो उसे हम स्पॉन्टेनियस Combustion कहते हैं। उसके बाद हमारे पास 25 पॉइंट है डिजास्टरियस फायर, खतरनाक अग्निकांड, यानी एकदम से बहुत ज़्यादा आग का लगना डिजास्टरियस फायर कहा जाता है। एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन का मतलब विस्फोट होता है। जब कोई आग लगती है धमाके के साथ तो एक्सप्लोजन कहा जाता है उसे। 27 यहाँ पर पॉइंट है स्टेडी, यानी स्थिर, बिल्कुल धीरे धीरे किसी चीज़ का जलना, वो स्टेडी रेट कहा जाता है। ब्लैकिश रिंग का मतलब होता है काला वलय। यहाँ पर इस चैप्टर में एक वर्डिंग आएगी जहाँ पर हमें ब्लैकिश रिंग का मतलब पता चलेगा। लुमिनियस जोन, दीप्त क्षेत्र। जब हम किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट को लाइट ऑन करते हैं तो जहाँ तक उसकी लाइट जाएगी उसे कहा जाता है लुमिनियस जोन, यानी वहाँ तक हम उसकी लाइट को देख सकते हैं, लाइट एनर्जी उसका इफेक्ट वहाँ तक है। नो लुमिनियस जोन, वो क्षेत्र जहाँ पर हम उसकी लाइट को ऑब्जर्व नहीं कर सकते या फिर डायरेक्ट इफेक्ट नहीं होता उसका। आपने ज़रूर देखा होगा जो मोमबत्ती होती है उसके आसपास का जो इलाका है, एरिया है, उसमें जो है लाइट नहीं दिखाई देती, क्योंकि जो आग लगी हुई है यानी फ्लेम है उसका इफेक्ट अपने आसपास के चारों तरफ होता है, ना कि अपने खुद के पास।
थर्टी वन पॉइंट है आइडियल फ्यूल्स। सबसे पहले फ्यूल का मतलब समझते हैं, होते क्या हैं। फ्यूल कोई भी ऐसे सब्सटेंस होते हैं जिनका यूज़ करके हम एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब आइडियल फ्यूल क्या होंगे? जिनमें मैक्सिमम अमाउंट ऑफ़ एनर्जी हम प्रोड्यूस कर सकते हैं विदाउट एनी पोल्यूशन। बिना पोल्यूशन के जो एनर्जी हमें मिल सकती है जिन सब्सटेंसेस से, वो आइडियल फ्यूल्स होते हैं। कैलोरीफिक वैल्यू, जब दो तरह के सब्सटेंसेस को या ईंधन को जलाया जाए और उनमें से जो एनर्जी मिलेगी उसको नोट किया जाए, टोटल अमाउंट ऑफ़ एनर्जी दोनों केसेस में अलग अलग होता है। यानी कागज़ को जलाएँगे तब अलग तरह की एनर्जी हमें मिलेगी, पेट्रोल को जलाएँगे तो अलग तरह की एनर्जी हमें मिलेगी। तो दोनों ही केसेस में अमाउंट ऑफ़ एनर्जी अलग अलग है, यानी उनकी कैलोरीफिक वैल्यू अलग अलग है। कैलोरीफिक वैल्यू का मतलब होता है वन के जी सब्सटेंस से कितनी एनर्जी हमें मिल जाती है, वो कैलोरीफिक वैल्यू होती है। डिफॉरेस्टेशन का मतलब होता है वनों उन्मूलन उन्मूलन, यानी फॉरेस्ट को काटना, ख़त्म करना। ये जब ज़रूरत के हिसाब से ज़्यादा मनुष्यों के द्वारा पेड़ काटे जाते हैं तो प्रोसेस को कहा जाता है डिफॉरेस्टेशन। पॉल्यूटेंट का मतलब होता है प्रदूषक, यानी ऐसे फैक्टर्स जो प्रदूषण फैलाते हैं, हमारे आसपास की चीज़ों को खराब करते हैं। फॉर एग्जांपल एयर पोल्यूशन के लिए कौन जिम्मेदार होता है? धुआँ हो गया जो डीजल से, पेट्रोल से, डिफरेंट ईंधनों से प्रोड्यूस होता है। ऐसे वाटर पोल्यूशन डिफरेंट केमिकल्स हो गए जो पानी को ख़राब करते हैं। अब कुछ फैक्टर ऐसे होते हैं जिनके लगातार इंक्रीज होने से हमारे आसपास पॉइंट नंबर थर्टी फाइव हो जा हो जाता है, ग्लोबल वार्मिंग, यानी धरती के एनवायरनमेंट के टेम्परेचर लगातार बढ़ता रहता है। इसे हम ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, यानी विश्व उष्णन, यानी एटमॉस्फेयर में डिफरेंट जो गैसेज होती हैं, खासकर जो सी ओ टू है, वो एब्जॉर्ब करती रहती है हीटिंग को। उसकी वजह से एटमॉस्फेयर जो है हीट हो जाता है, हीटअप हो जाता है, और ये इफेक्ट ग्लोबल वार्मिंग कहा जाता है इसको। सफोकेटिंग का मतलब होता है दम घुटना, या फिर ऐसे एनवायरनमेंट का तैयार हो जाना जहाँ पर हम सांस ठीक से ना ले पाएँ। जैसे अगर किसी कमरे में चारों तरफ से खिड़की दरवाजे बंद कर दिए जाएं, बाहर से हवा ना आए ना जाए, तो वो एक ऐसा एनवायरनमेंट हो जाएगा जहाँ पर लिमिटेड ऑक्सीजन होगी और हमारा जो है दम घुटना सा ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल दम घुटने लगा है। तो ये सफोकेटिंग प्रोसेस होती है। क्लीनर फ्यूल, क्लीनर फ्यूल का मतलब होता है स्वच्छ इंजन, साफ ऐसा फ्यूल जो प्रदूषण ना फैलाता हो। फॉर एग्जांपल सीएनजी, यानी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इससे जो है minimum amount of pollution create होता है, एक तरह से स्वच्छ इंजन होता है। कोरोजिव गैस, कोरोजिव गैस का मतलब होता है संक्षारक गैस।
ऐसी गैसेज होती हैं जो रोक देती हैं अग्नि को, यानी आग को रोक देती है, वो कोरोजिव गैसेज होती हैं। फ्यूल एफिशिएंसी, ईंधन क्षमता, यानी कि, आ, किसी फ्यूल में से कितनी हीट जो है रिलीज की जा सकती है, ये फ्यूल एफिशिएंसी होती है। किस तरह से हम उसको यूज़ कर पाएँगे, कितना बेनिफिशियल होगा यूज़ करना उसको, या कितना वो काम किया जा सकता है उससे, वो एफिशिएंसी होती है। तो ये डिफरेंट पॉइंट्स थे, डिफरेंट वर्डिंग थी जो इस चैप्टर में हमारे काम आएँगी। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे। Okay, all the best.